बिग गुड नूज फ्रॉम रिजो बैंक ओफ इंडिया आर बी आ है जी हां आज MPC की मिटिंग थी उसका उटकम क्या आया है उसमें क्या क्या हुआ आईए बात करते हैं उसके पहले आपको बता दू अगर आपको मंडे के लिए चाहिए होगा जैकपोट शेर जो की वन डे स से 10 डेस में आपको 10% का प्रॉफिट दे दे तो मुझे वाट्सव करके पूछ सकते हो 954585000 इस नमबर पर फ्रेंड्स रिजो बैंक की मिटिंग थी MPC की मौनेटरी पॉलिसी कमिटी की जिसमें डिचाड किया गया है कि इंट्रेस्ट बढ़ाना नहीं है इंट्रेस्ट उतन रहे है बट रिजो बैंक गवर्णनर ने ये भी वार्निंग दी है किसका मतलब यह नहीं है कि आगे बढ़ेगा नहीं इस मीटिंग के लिए फिलाल हम यह बोल रहे है कि रेट बढ़ेंगे नहीं यह जो कमीटी है 6 लोगों की कमीटी है MPC की उसमें से 5 लोग 5 लोगों का कह बढ़ाना चाहिए और इसलिए मेजरोटी से यह डिसेजन लिया गया है कि इस बार बढ़ाना नहीं है हाला कि मार्केट को एक्सपेटर था कि 0.25 परसेंट से या फिर 25 बेसेस पॉइंट से इंट्रेस बढ़ाये जाएंगे बढ़ ऐसा नहीं हुआ और उसी के कारण आज हम मार्केट में रहता ही है और क्यूंकि मार्केट ओलरी पिष्ले अप्ते में काफी भाग चुका है और यसलिए थूरा सा पॉन्स जो closing दी यही बड़ी बात है क्योंकि interest बढ़ाया जाता तो market गिर भी सकता था और रिजो बैंक ने GDP का forecast भी इस meeting में declare किया है 6.5% का forecast दिया है for the financial year 23-24 और उसके against में World Bank ने जो forecast दिया था वो 6.6% दिया था पहले वो घटा कर अभी World Bank ने 6.3% कर दिया था जबकि रिजो बैंक का जो forecast है 6.5% का है देखना आईए है कि आने वाले quarters कैसे GDP growth दिखाते है यह काफी interesting रहगा देखना उसी के उपर market भी चलेगा और रिजो बैंक के जो अगले जो interest rate बढ़ाना कि नी बढ़ाना वो भी decision होगा हाला कि पिछले मैने में जो inflation rate था वो भी घटकर आया था वो इसाब से थोड़ा सा रिजो बैंक ने इस बार pause कर दिया है क्योंकि रिजो बैंक को भी मालूम है कि बहुत ज़्यादा pressure है पुरे बैंकों पर और जो loan लेते हैं उनको काफी लोगों ने में देखा अलाला जगा comment किया कि इसमें आम आदनी का क्या फायदा हुआ अरे भई interest rate नहीं बढ़े तो आपके जो loan लेते हैं कार पे लेते हैं घरों पर loan लेते हैं या bank से finance लेते बिजनस के लिए उसका भी interest rate बढ़ेगा नहीं इवन common man को भी रात की साज दी है थैंक ये फ्रेंट्स अब देखना ये है कि market next week कैसा भीव करता है बट ये तो एक good news हो गई इसका tension था हो खतम हो गया अब फिर से focus रहेगा market का USA के उपर क्योंकि वहाँ पर भी bankों में कड़ बढ़ी bank कोई भी और बरबाद हो सकती है ऐसे रिपोर्ट आ रहे है देखते है आने वाला दीनों में क्या होता है thank you friends